Hello friends, welcome to my channel Jio Jeevan. आप सभी का मेरे चैनल Jio Jeevan पर हार्दिक स्वागत है। कर्ज से छुटकारा दिलाएं ये आसान से चमत्कारी उपाय। जी हाँ, आज का वीडियो बहुत ही खास है। दोस्तों, कर्ज लेना भला किसे अच्छा लगता है, परंतु जब कुछ मजबूरियां ऐसी होती हैं जिनकी वजह से हमें कर्ज लेना पड़ता है। दोस्तों, जब इन कर्ज को चुकाने की बारी आती है तो ऐसा लगता है जैसे ये कभी ख़त्म ही नहीं होंगे और कर्ज लेना भारी पड़ जाता है। कभी-कभी तो व्यक्ति का पूरा जीवन कर्ज चुकाते चुकाते ही बीत जाता है, लेकिन कर्ज खत्म होने का नाम ही नहीं लेता। दोस्तों, कर्ज एक बोझ की तरह बन जाता है। दोस्तों, यदि आप भी कर्ज की समस्या से जूझ रहे हैं तो यह वीडियो खास आपके लिए है। आज इस वीडियो में मैं आपको कर्ज से मुक्त पाने के लिए कुछ आसान से ज्योतिषी उपाय बताऊंगी, जिनको कर लेने भर मात्र से आप कर्ज से जल्द से जल्द मुक्त हो जाएंगे और सुखमय जीवन व्यतीत करने लगेंगे। दोस्तों, आइए जानते हैं कुछ आसान से चमत्कारी उपायों के बारे में। दोस्तों, पहला उपाय है कि यदि आप कर्ज से वाकई बहुत परेशान हैं तो प्रत्येक मंगलवार और शनिवार के दिन हनुमान मंदिर में जाकर हनुमान जी को तेल और सिंदूर का लेपन करें और उनका विधिवत श्रृंगार करें। श्रृंगार के दौरान आप फूल, फल, माला इत्यादि चढ़ा सकते हैं। दोस्तों, शनिवार और मंगलवार के दिन हो सके तो बजरंग बाण और हनुमान चालीसा का पाठ जरूर करें और हनुमान जी से कर्ज मुक्ति की प्रार्थना करें। दोस्तों, इस उपाय को कर लेने भर मात्र से आप देखेंगे कि धीरे-धीरे आपका कर्ज खत्म होता चला जा रहा है। दोस्तों, यह उपाय बहुत ही असरदार उपाय माना जाता है। दोस्तों, दूसरा उपाय बहुत ही कारगर उपाय माना जाता है। दोस्तों, इस उपाय के हिसाब से प्रतिदिन ऋणहर्ता गणेश स्तोत्र का पाठ आप कर सकते हैं, परंतु यह उपाय आपको शुक्ल पक्ष के बुधवार से ही शुरू करना है। इस उपाय को करने के बाद भी आपको कर्ज से आसानी से मुक्ति प्राप्त हो जाती है। दोस्तों, आइए जानते हैं तीसरे और बहुत ही खास उपाय के बारे में। दोस्तों, आप एक नारियल ले लीजिए और अपने लंबाई के अनुसार एक काला धागा ले लीजिए। अब इस नारियल पर आप उस काले धागे को लपेट दीजिए और मन ही मन प्रार्थना कीजिए कि आप जल्द से जल्द कर्ज से मुक्ति पा लें। दोस्तों, आप इस नारियल को बहते हुए जल या किसी भी नदी में प्रवाहित कर दीजिए। आप देखेंगे कि आपको जल्द ही इसका बहुत ही सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेगा। दोस्तों, यदि आप कर्ज से जल्द से जल्द मुक्त होना चाहते हैं तो यह चौथा उपाय आपके लिए रामबाण साबित हो सकता है। दोस्तों, इस चौथे उपाय के हिसाब से आपको गजेंद्र मोक्ष का पाठ जरूर करना चाहिए। दोस्तों, यह पाठ आपको हिंदी अथवा संस्कृत दोनों में मिलेगा। दोस्तों, आप जिसमें उचित समझें आप कर सकते हैं। दोस्तों, यह बहुत ही चमत्कारी पाठ माना जाता है। यदि आप इस पाठ को मन से करते हैं तो आप पाएंगे कि आप जल्द से जल्द कर्ज से मुक्त हो जाएंगे।
दोस्तों, हो सके तो आप प्रत्येक शनिवार ऋण मुक्तेश्वर महादेव का दर्शन जरूर करें और इन पर कच्चा दूध जरूर चढ़ाएं। महादेव की कृपा से आप जल्द से जल्द कर्ज से मुक्ति पा जाएंगे। दोस्तों, हो सके तो आप माता लक्ष्मी को कमल के पुष्प जरूर चढ़ाएं। कमल के पुष्प माता को अत्यंत प्रिय हैं। यदि आप कमल के पुष्प चढ़ाते हैं तो माता रानी की कृपा आप पर बनी रहती है और इससे आप कर्ज से जल्द से जल्द मुक्त हो सकते हैं। दोस्तों, कर्ज से मुक्ति पाने का एक और ख़ास उपाय है कि यदि आप प्रतिदिन लाल मसूर दान करते हैं तब भी आपको कर्ज से शीघ्र मुक्ति मिल जाती है। दोस्तों, अपने घर के मुख्य द्वार पर हो सके तो आप सरसों के तेल का एक दीपक जरूर जलाएं। इससे भी आपको कर्ज से मुक्ति पाने में सहायता मिलेगी। दोस्तों, वैसे तो अगर आप इन उपायों को करते हैं तो आपको जल्द से जल्द सफलता मिलती है, परंतु यदि आप कर्ज लेते और देते हैं तो इन बातों का हमेशा ख्याल रखें। दोस्तों, कभी भी हो सके तो मंगलवार के दिन कर्ज नहीं लेना चाहिए और हो सके तो पूर्णिमा या अमावस्या के दिन भी कर्ज ना लें। यदि आपको कर्ज लेना है तो आप बुधवार के दिन ले सकते हैं। बुधवार के दिन लिया हुआ कर्ज शीघ्र उतर भी जाता है। दोस्तों, यदि किसी कारणवश आपने कर्ज ले ही लिया हो तो कोशिश कीजिए कि अपने इस कर्ज के लौटाने की शुरुआत आप मंगलवार के दिन से करें। आप देखेंगे कि जब आप मंगलवार के दिन से शुरुआत करेंगे तो आप जल्द ही कर्ज से मुक्त भी हो जाएंगे। आशा करती हूँ कि आज का वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया मेरा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।